तो दोस्तों, आज हम आपके लिए दाल और मेथी से बनने वाली ऐसी अनोखी रेसिपी लेकर आए हैं जो बनाने में तो आसान है लेकिन स्वाद में लाजवाब है। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे ना तो आप इसे बार-बार बनाएंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और इजी भी है। तो चलिए फिर रेसिपी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले कुकर में हमें लेना है एक कप मसूर की दाल जिसे हमने धो लिया है। अब इसमें डालेंगे हम पानी। दोस्तों, आप आपकी मनचाही दाल भी ले सकते हैं। साथ ही इसमें डालेंगे हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च मैंने कटी हुई डाली है, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ ही इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। मैंने यहाँ पर आधी प्याज भी ली है और डालेंगे कुछ सब्जियाँ जिसमें मैंने आधा बैंगन और थोड़ी सी फूलगोभी डाली है। दोस्तों, इन सब्जियों की वजह से इस दाल का स्वाद दस गुना नहीं सौ गुना बढ़ जाएगा। और अगर आप दाल इस तरीके से बनाएंगे तो आपको सब्ज़ी बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये दोस्तों पारसी स्टाइल की दाल बनने जा रही है। अब दोस्तों इसका ढक्कन लगाकर इसे चार से पाँच विज़ल आने तक कुक करना है। जैसे ही विज़ल आ जाए, प्रेशर डाउन होगा, हमें ढक्कन खोलकर इसे मिक्स करना है। तो दोस्तों जैसे आप इसे मिक्स करेंगे ना तो सारी सब्जियां इसमें अच्छे से मैश हो जाएंगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसमें सब्जियां हैं। लेकिन सब्जियों से इस दाल का स्वाद जिसे आप मैश करेंगे ना तभी आपको महसूस होने लगेगा कि कितना शानदार हो चुका है। अब कढ़ाई में हमें लेना है दो चम्मच तेल। इसमें एक चम्मच डालेंगे ज़ीरा और साथ ही डालेंगे चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का बिल्कुल फाइन चॉप करके। तो पहले हमें अदरक और लहसुन को तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है और इसके बाद डालेंगे हम दो पिंच हींग और एक मीडियम साइज़ की प्याज। प्याज को आप बिल्कुल बारीक काट लीजिए और प्याज को हमें लाइट ब्राउन या ब्राउन नहीं करना है दोस्तों, बस इसे हमें थोड़ा सा भूनना है, इसे थोड़ा सा सॉफ्ट करना है। जैसे ही प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी हमें इसमें डालना है एक बंच मेथी। जी हाँ दोस्तों, आज हम मेथी की ही दाल बना रहे हैं। मतलब आपने पालक दाल बहुत बार खाई होगी, इस बार आप मेथी वाली दाल खाइए, आप इसका स्वाद ज़िंदगी में कभी भूल नहीं पाएंगे। तो दोस्तों पहले मेथी को ऑयल में अच्छे से फ्राई करना है क्योंकि फ्राई करने से ना मेथी का जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छे से उभर कर आता है। तो आपने कई बार मेथी की सब्ज़ी घर पर बनाई ही होगी। जब भी हम मेथी बनाते हैं तो अड़ोस पड़ोस में भी इसकी खुशबू आने लगती है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार और बहुत टेस्टी लगती है। तो दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे टमाटर, लेकिन टमाटर को हमें मैश नहीं करना है, इसे हमें बस एक से दो मिनट पकाना है क्योंकि इसके चंक्स दाल में बहुत अच्छे लगते हैं। तो दोस्तों आज की ये जो मेथी तड़के वाली दाल है ना, आप एक बार बनाएंगे ना तो आपके मन को भा जाएगी और ये फटाफट बनती है क्योंकि हमने सारे मसाले सब्जियां दाल में ही डाल दिए हैं।
अब उबली हुई दाल डालना है, इसे मिक्स करना है, लेकिन दाल अभी काफ़ी गाढ़ी है तो हमें इसमें थोड़ी सी, थोड़ा सा पानी डालना है। वैसे दाल की कंसिस्टेंसी आप आपकी इच्छा अनुसार रख सकते हैं, पतली या गाढ़ी। मैं थोड़ी गाढ़ी दाल पसंद करती हूँ क्योंकि इसे हम दाल या पराठे के साथ भी इजीली खा सकते हैं। तो दोस्तों अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसमें उबाल लाना है। तो दोस्तों अब दाल में मुझे थोड़ा खट्टा फ्लेवर बहुत पसंद है तो मैं इसमें थोड़ा सा नींबू डालूंगी और वैसे आप इस नींबू को स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर आधा नींबू का रस डाला है और दाल में एक उबाल आने तक हमें इसे पकाना है। तो चलिए दोस्तों इसमें उबाल आने तक इंतज़ार करते हैं। दोस्तों ये जो दाल है लाजवाब लगती है, बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी है। और पालक दाल तो आपने कई बार ट्राई की है, इस बार methi Dal ट्राई कीजिए। अब तड़का पैन में हमने लिया है दो चम्मच देसी घी, इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, अदरक के लच्छे और सूखी लाल मिर्च। जैसे ही अदरक थोड़ा सा पक जाएगा ना, गैस बंद करके हमें लाल मिर्च का पाउडर डालना है। मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है और इस गर्मा गर्म तड़के को डालना है हमें दाल के ऊपर। लेकिन दाल को पहले आप सर्विंग बोल में निकाल लीजिए और दाल का टेक्सचर आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन है। एक बार मेरे कहने पर ये दाल बनाइए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। अब तड़के को दाल के ऊपर डालकर हमें इसे थोड़ा सा मिक्स करना है, बस हल्का सा ही मिक्स करना है। और आप देख सकते हैं घी वाला तड़का दाल में जान ले आता है। तो दोस्तों आज की ये नई रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।